नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे tata power स्टॉक के बारे में। आज tata power ही नहीं, पावर सेक्टर के सभी स्टॉक आउट परफॉर्म करें और मोदी गवर्नमेंट में देखेंगे तो पावर सेक्टर के रिलेटेड जितने भी स्टॉक हैं वो सभी स्टॉक आउट परफॉर्म करते दिखे। तो tata power को लेकर के मेरे क्या व्यूज हैं उसको समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। आज के बाजार का हाल आपको दिख ही रहा है, सभी तरफ जो है ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। निफ्टी लगभग थ्री परसेंट के ऊपर और बैंक निफ्टी फोर परसेंट के आसपास के तेजी में ट्रेड कर रहा है। tata power का वॉल्यूम काफी नहीं दिख रहा है, वॉल्यूम ओनली टू करोड़ है, जबकि स्टॉक में टेक्निकल ट्रेंड फोर परसेंट की दिखी है और रिसेंट का हायर ट्रेंड हो चुका है। यहां मैं ये कहूंगा कि अगेन इसके लिए जो एक रेजिस्टेंस है ये ऑल टाइम हाई का जो लेवल है फोर सिक्स फोर। ये जो आज की तेजी दिखी, अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो श्योरली इस तेजी को एग्जिट के लिए आएंगे, यहां से आप एग्जिट ले सकते हैं। और अगर medium to long term investor हैं तो बने रहें और फोर सिक्स फोर के ऊपर के ब्रेकआउट पर ही शॉर्ट टर्म ट्रेडर लेंगे। अगर ये लेवल ब्रेकआउट करे तो फाइव ट्वेंटी, सिक्स फोर्टी से एट हंड्रेड तक का लेवल दिखेगा, लेकिन हो सकता है कि यहाँ ये रिट्रेस करे और फिर यहाँ से एक डाउन ट्रेंड दिखे। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि शॉर्ट टर्म ट्रेडर बिल्कुल यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लें, लेकिन फ्रेश बायर फोर सिक्सटी फोर के लेवल का ब्रेकआउट का वेट करें। और अगर आप potentially three month to two year hold करना चाहते हैं फिर तो बुक मत करें, फिर बने रहें। बुकिंग उसके लिए ही है जो तीन पाँच सात दस पंद्रह दिन वाले होराइजन वाले निवेशक हैं।